Three step rhythmic breathing क्या होता है और इसको थ्री स्टेप ब्रीदिंग क्यों बोलते हैं? इनफैक्ट इसको थ्री स्टेप ब्रीदिंग नहीं बोलते, खाली all purpose three step rhythmic breathing बोलते हैं। All purpose three step rhythmic breathing, क्या लगता है आपको ऑल पर्पस क्यों बोलते हैं?
हमारी हर काम में हेल्प करता है जो भी हम करते हैं।
यस, इस नेचर का अपना एक रिदम है। जैसे कोई म्यूज़िक चले तो ऑटोमेटिकली हम लोग डांस करने लगते हैं। डांसर्स तो बहुत अच्छा डांस करते हैं, लेकिन जो बेचारे डांसर्स नहीं है वो भी डांस करते हैं। चैप्टर का नाम है correct method in daily living ZENOGA में। लेकिन इससे पहले कि हम लोग करेक्ट मेथड खोजें डेली लिविंग का, हमको ये क्वेश्चन आना चाहिए कि क्या मेरी लाइफ इनकरेक्ट है? क्योंकि मुझे याद है जब मैंने पहली बार थ्री स्टेप ट्राई किया था, मैंने तो ऐसे ही खेल खेल में किया था। उसमें मैंने पतली सी बुक ली थी और अपने पेट के ऊपर रख करके लेट गया था। यही लिखा था इसमें, किताब रखना है पेट पे। और विद इन फाइव टेन मिनट्स मेरा रिलैक्स्ड हो गया, फ्रेश हो गया, नींद खुल गई मेरी। तो फिर मुझे एहसास हुआ कुछ गड़बड़ है मेरी बॉडी के, नॉर्मल बॉडी के साथ। पहले मैं कभी भी सोता था, कभी भी उठता था, ख़ास तौर से दोपहर को तो ज़रूर सोता था, शाम को ज़रूर सोता था। तो थ्री स्टेप रिदमिक ब्रीदिंग के बारे में थोड़ा सा पढ़ते हैं। कहते हैं एक आर्ट चाहिए हम लोगों को जीते समय, ताकि हमारा mind का हर एक एक्टिविटी, हर एक थॉट हमारे पाथ पे, स्पिरिचुअल पाथ पे हमको एड करे, हेल्प करे। और इसकी ज़रूरत है, इनडिस्पेंसिबल है ये चीज़। एक ऐसा कवच कुंडल की तरह हमारे पास होना चाहिए
इंडिस्पेंसेबल मतलब
जिसको आप छोड़ नहीं सकते। इनडिस्पेंसिबल मतलब it has to be with you. Dispensable मतलब जो रिप्लेसेबल है, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं। जैसे अर्जुन के पास कृष्ण को इनडिस्पेंसिबल तरीके से रखा था उन्होंने कि भगवान मेरे पास होना ही चाहिए। तो थ्री स्टेप रिदमिक ब्रीदिंग एक इनडिस्पेंसिबल एक्टिविटी है जो आपकी बॉडी में होना ही चाहिए। तो तीन फैक्टर्स सीख रहे हैं यहाँ पर correct method of daily living में। पहला वाला याद है, खाने के बारे में, कैसे खाना खाना चाहिए, कितना खाना खाना चाहिए, उसको मैं बाद में कवर कर दूंगा। सेकंड है ब्रीथ। हमने बहुत थोड़ा बहुत ब्रीदिंग के बारे में पहले पढ़ा है, तो आइए अब डिटेल में जाते हैं और थ्री स्टेप रिदमिक ब्रीदिंग को डिटेल में पढ़ते हैं। किसको?
थ्री स्टेप रिदमिक।
रिदमिक ब्रीदिंग को। इसको थ्री स्टेप क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसमें सबसे पहला स्टेप, स्टेप्स नहीं होते, सबसे पहली चीज़ है टेक्निक कि कैसे किया जाए। सेकेंड स्टेप इज वॉल्यूम, कि आपके लंग्स में कितनी हवा भरनी चाहिए। And third step is rhythm, कि क्या फ्रीक्वेंसी होनी चाहिए, पर मिनट में कितनी सांस हमारी आनी चाहिए। ये तीनों चीज़ें कौन कौन सी? टेक्निक, वॉल्यूम, रिदम। ये तीनों चीज़ें जब आप मास्टर कर लेते हैं तब कहा जाता है all purpose three step rhythmic breathing. प्राणायाम नहीं है ये। यहाँ तक कि जो हमारे सर कराते हैं नाड़ी शोध प्राणायाम, या भ्रमरी प्राणायाम, ये भी अलग अलग छोटे छोटे रूप हैं प्राणायाम के। ये सारे के सारे ब्रीदिंग एक्सरसाइज है। तो सबसे पहले आपको क्लियर हो जाना चाहिए कि थ्री स्टेप रिदमिक ब्रीदिंग प्राणायाम नहीं है, प्राणायाम इससे बड़ी चीज़ है। प्राणायाम तो ऐसा है जैसे कि आपके बॉडी में से मॉलिक्यूलर बॉडी को जी पा रहे हैं, और जैसे आप सांस लेते हैं ऐसे आप मॉलिक्यूलर बॉडी के ज़रिए अपने सारे प्राणों को बैलेंस करते हैं। इसीलिए कह रहे हैं कोई आदमी जो क्रिटिकल सर्टेन स्टेज नहीं क्रॉस कर पाया है वो प्राणायाम नहीं कर सकता। तो सुनिए क्या करेगा थ्री स्टेप रिदमिक ब्रीदिंग। ये हमारी बॉडी को नई रिदम में डाल देगा। अभी कौन सी रिदम है? केओटिक रिदम है। हमारे हार्ट का रिदम है, हमारे भूख का रिदम है, लंग्स का तो यही है, अभी तो बात ही कर रहे हैं हम लोग ब्रीदिंग की। अगर हम लोग कोई मशीन में चेक करें ना, दिखता है रिदम, बट वो योगिक रिदम नहीं है, वो क्रिटिकल सर्टेन स्टेज की तरफ जाने वाला रिदम नहीं है। तो इसलिए जब भी थ्री स्टेप करते हैं तो आप जान लीजिए पूरी बॉडी को आप रिफ्रेश कर दे रहे हैं
आप करेक्ट तरीके से एनर्जी ले रहे हैं।
करेक्ट तरीके से। उसको आपके कंप्यूटर में नहीं तो रिफ्रेश ऐसा कुछ कर रहे हैं, रीस्ट्रक्चर कर रहे हैं बॉडी को, रिबूट कर सकते हैं आप। हम्म? जब कंप्यूटर काम नहीं करता, हमारा फ़ोन में कोई हैंग हो रहा होता है तो आप रीस्टार्ट कर देते हैं। तो खाली सोना is not a perfect way of rebooting our self. Three step rhythmic breathing क्या करेगा? It will subject our body to new rhythm. Subject मतलब जैसे मम्मी दवा जबरदस्ती खिला देती है, ऐसे ही रिदम में डाल देगा बॉडी आपको। नहीं चाहेंगे तब भी आपका mind ऐसे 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 चल रहा है, और थ्री स्टेप के बाद ऐसे ऐसे चलेगा mind. फिर आप गए, दोस्तों से मिला, कुछ खाए पिए और डांट वाट खा लिए, पढ़ाई वढ़ाई कर रहे हैं, एग्जाम का टेंशन ऐसे चल रहा है, फिर थ्री स्टेप किया, फिर ऐसे हो गया। फिर पता चला कि क्या होने वाला है, पापा ने ताना मार दिया, फिर डिस्टर्ब हो गया रिदम। आप बोले कोई बात नहीं पापा मैं आ रहा हूँ, थ्री स्टेप किया, फिर नॉर्मल। हर छोटी छोटी एक्टिविटी हमारे mind को ऐसे कर देती है और थ्री स्टेप ज़बरदस्ती उसको एक रिदम में डालती है। और अगर आपने इस चीज़ को नेचुरल बना लिया, चौबीस घंटे की, पापा डांट रहे हैं, एग्ज़ाम होने वाला है, शादी होने वाली है, बहुत बड़ी बीमारी हो गई है,
सो रहे हैं।
सो रहे हैं, चौबीस घंटे की ब्रीदिंग अगर आपकी थ्री स्टेप रिदमिक ब्रीदिंग हो गई तो you are like the king of the world. इसको अगर आप सही तरीके से करना चाहते हैं तो सीधे लेट जाइए, एक मोटी सी थिक और हैवी बुक ले लीजिए, अपने नाभि पे रखिए, अपना हाथ अपने सर के नीचे रख लें, आप सांस लीजिए, ज़बरदस्ती मत करिए बट नॉर्मली, और इसमें महसूस करिए रेज ऑफ द बुक, किताब का उठना। ये जब मैं महसूस करता हूँ तो ऑटोमेटिकली मेरी सांस गहरी हो जाती है। ये कह रहे हैं ऐसा मत करिए, जैसे हम लोग करते हैं प्राणायाम के समय या कोई एक्सरसाइज करते हैं तो ज़बरदस्ती स्ट्रेन करते हैं। इसमें स्ट्रेन करने से मना किया गया है। बुक को महसूस करिए लेकिन चेस्ट को महसूस मत करिए, बिकॉज जिस जगह पर आप महसूस करेंगे वो जगह ज़्यादा उठेगा, ज़्यादा गिरेगा। अगर आप चेस्ट के ऊपर फोकस करते हैं तो चेस्ट ऑलरेडी हम यूज़ कर रहे हैं। नॉर्मली जब हम सांस लेते हैं तो हम चेस्ट से ही लेते हैं। इसमें पेट से सांस लेना है। किताब का उठना, किताब का नीचे जाना परसेप्टेबल होना चाहिए, मतलब आपको महसूस होना चाहिए, किताब महसूस होनी चाहिए, किताब का उठना, किताब का नीचे गिरना। इसलिए मैं बाद में किताब हल्की लगती थी तो मैंने पत्थर रखना शुरू कर दिया था। घर में मसाला पीसने वाला नहीं आता, सील बट्टा, हम्म, एक तो होता है लोढ़ा और एक होता है बट्टा।
वही।
तो बट्टा काफ़ी बड़ा नहीं था, छोटा था, होगा उसका चार पाँच किलो। बाद में उसकी वजह से मेरे कमर में दर्द भी हो गया था। <laughs> जिस समय आप सांस अंदर ले रहे हैं, सांस बाहर छोड़ रहे हैं, ज़बरदस्ती रोकिए मत। ये पहला स्टेप है जिसमें आप बेड पर लेटकर, अगर हो सके तो फ्लोर पर, ज़मीन पे दरी बिछा के करें। ये फर्स्ट स्टेप है। अगर आप देखना चाहते हो एग्जैक्ट पॉइंट कौन सा है जो थ्री स्टेप के समय उठेगा और नीचे जाएगा, आप अपने हाथ को अपने स्टमक पे रखिए, किताब हटा दीजिए। जो आपकी छोटी उंगली है वो नेवल को टच करना चाहिए, नाभि को। देखिए ये नीचे का एरिया जाएगा नाभि के पास, तो ये इंडेक्स फिंगर यहाँ पर जो पेट का एरिया है वही पॉइंट ऊपर जाना चाहिए। वो है एग्जैक्टली हमारे चेस्ट, इसको बोलते हैं ज़िफिस्टर्नम प्रोसेस, और नीचे नाभि, इन दोनों के बीच का एरिया। ये स्पॉट ऊपर जाएगा, नीचे आएगा, ऊपर जाएगा, नीचे आएगा। तो हम कह सकते हैं वो स्पॉट जो हमारे नेवल से चार उंगली ऊपर है। कोशिश करिए कि यही पोर्शन जो नाभि और चेस्ट के बीच का एरिया है यही ऊपर नीचे जाए। लंग्स ऊपर का जो चेस्ट है और नीचे का, नाभि के नीचे का एरिया, हाँ यही उठना चाहिए।
ये वाले।
बाकी ऊपर का और नीचे का न उठे तो अच्छा।
तो रहा है।
हाँ उठेगा, लेकिन देखिए अभी मैं ऐसे हाथ हिला रहा हूँ तो मेरा पूरा हाथ हिल रहा है, लेकिन अगर मैं इस हाथ को हिलाए बिना भी मैं अपने बाइसेप्स को टाइट करूँ तो बाइसेप्स टाइट हो सकता है। तो ज़बरदस्ती नहीं करना है। अगर किताब रखा है, किताब ऊपर जा रहा है, नीचे जा रहा है, तो अपने आप वही एरिया ज़्यादा मूव करेगा। ये है फर्स्ट स्टेप जिसमें आपको लोअर लेवल, नाभि और चेस्ट के बीच के एरिया को उठाना है। इसको करना कितने समय चाहिए? रोज़ दस मिनट, फिर पंद्रह पंद्रह दिन में इसको पाँच पाँच मिनट बढ़ा दीजिए। फिर एक टाइम के बाद इसको आप आधे घंटे कर सकते हैं रोज़। इसको लेट कर करिए, बैठ कर करिए, खड़े होकर करिए, वॉक करके करिए। देखिए जब आप बैठ लेट के करेंगे ना तो आपका लोअर ये थ्री स्टेप का पोर्शन, नाभि के ऊपर का एरिया, वो खुल जाएगा एक तरह से। फिर आप बैठे हैं तब भी आप उसको महसूस कर पाएंगे।
वही एरिया सबसे ज़्यादा सांस लेगा। फिर आप वॉक करते समय भी एक तरह से खुल गया, वो चाबी खुल गई, तो आप सांस लेंगे तब वही चलेगा। वहाँ से सांस लेंगे तो लंग्स तो खुलेगा ही खुलेगा, बिकॉज हमारा अभी क्या होता है, जब सांस लेते हैं तो पूरा सांस जाता है लंग्स में, फिर ऊपर चला जाता है। लेकिन आपके नेवल में जब पहुंचाएंगे सांस तो पूरे लंग्स को भी भरेगा और नीचे भी पहुंचाएगा। लेकिन वो तब होगा जब आपका नीचे का एरिया खुलेगा, अभी वो टाइट है, जैसे मसल्स टाइट हैं ऐसे। फिर धीमे धीमे इसको 24 घंटे करिए। धीमे धीमे ऐसा हो जाए कि ये आपके लिए एक्सरसाइज नहीं है, ये आपकी नेचुरल ब्रीदिंग है। और अब आपके साथ ऐसा हो जाना चाहिए कि आप इसके ऊपर ध्यान नहीं दे रहे हैं, फिर भी हो रहा है और सही तरीके से हो रहा है। रोज़ कोशिश करिए, पीछे पड़े रहिए, लेकिन जल्दी में मत रहिए। इसलिए मैंने अपने आपको बताया था 10 साल लगेगा, 15 साल लगेगा, 20 साल लगेगा, शायद 20 जन्म भी लग जाएं। ये आपकी ब्रीदिंग को किसके साथ जोड़ रहा है? ये रिदम आता कहाँ से?
अंदर से इंटरनली।
ये ब्रह्मांड का रिदम है। एक बार मैं बॉम्बे में था, 3 स्टेप रिदमिक ब्रीदिंग कर रहा था, मैं रूम के बाहर हो गया हवा में। एक बार मैं मिंटो रोड में था, ऊपर लेटा हुआ था सरिता के रूम में, 3 स्टेप करते करते मम्मी के रूम में पहुंच गया, मॉलिक्यूलर बॉडी में। इस टाइप के ढेरों एक्सपीरियंस आते थे मुझे, आज भी आते हैं। आप जब 3 स्टेप करते हैं तो आप अपनी फिजिकल बॉडी में से मॉलिक्यूलर बॉडी में शिफ्ट हो जाते हैं। मॉलिक्यूलर बॉडी बहुत बार बॉडी के पास रहती है, फिजिकल बॉडी के पास, बहुत बार कहीं दूर ट्रैवल भी कर लेती है। बट ऐसी एक्सपेक्टेशन मत करिए, हमेशा गिफ्ट की तरह आता है, कोशिश नहीं कर सकते हम। Be very persistent but not be in a hurry, मतलब
आराम से धीरे धीरे करिए, कोई जल्दबाजी नहीं है।
कोशिश करते रहिए, लेकिन ऐसा नहीं कि अरे नहीं हो रहा है तो छोड़ो कल कर लेंगे, परसों कर लेंगे। जैसे हम नहीं पढ़ रहे थे पावर ऑफ हैबिट में, एक दिन नहीं किया तो कोई बात नहीं, 2 दिन नहीं किया तो उसकी हैबिट बन जाएगी नहीं करने की। कोशिश करिए, रोज़ करिए, चाहे 5 मिनट करिए, 10 मिनट करिए। करना कैसे है, आधे घंटे करना है और धीमे धीमे ये हैबिट बनना चाहिए। तो ये तो था फर्स्ट स्टेप। फर्स्ट स्टेप तो सबसे आसान है, लेट कर किताब रखो और 3 स्टेप करो। सेकेंड स्टेप, सेकेंड स्टेप में आपको दीवार के पास खड़े होना है, लेकिन उसको टच नहीं करना है दीवार को। दीवार के पास खड़े हो गए और सांस वैसे लिए जैसे आप फर्स्ट स्टेप में ले रहे थे, अपर स्टमक से, जैसे आप सांस अंदर लेते जाएं। जब हमारे योगा सर कोई सांस का एक्सरसाइज कराते हैं तो खूब ज़ोर ज़ोर से कराते हैं बेचारे, उसमें हमारी ऑक्सीजन पूरी हम कंज्यूम ही नहीं कर पाते, उससे पहले फेंक देना पड़ता है। गोलगप्पे लिए उसका जूस पिया, फेंक दो, <laughs> ऐसा हो जाता है। लेकिन यहाँ पे आपने हाथ सामने रखा
एक गोलगप्पा खा रहे एक घंटे तक खा जा रहे।
आराम से गोलगप्पे को टेस्ट कर रहे हैं, फिर छोड़ रहे हैं। और जो पीछे ये पाम का एरिया है वो दीवार को टच करेगा। और जैसे जैसे आप हाथ नीचे करेंगे, सांस धीमे धीमे छोड़िए। कहीं पर भी सांस को ज़बरदस्ती रोकना नहीं है। इसमें क्या होता है पता है, फर्स्ट वाले में तो आप नीचे लोअर एब्डोमेन को खोल रहे हैं। फर्स्ट वाले में आप किताब रखते हैं और कोशिश करते हैं कि चेस्ट और लोअर पार्ट, पेल्विक पार्ट ना उठे। लेकिन इसमें क्या होता है, जैसे आप यहाँ से ऊपर ले जाते हैं तो चूंकि ये अपर पोर्शन खुलता है तो थोड़ा सा ये जो यहाँ के लंग्स के टिश्यूज़ हैं वो एक इस लायक बनते हैं कि खुल सके। कभी अगर आप हमारे साथ एक्सरे देखेंगे ना, अगर 100 एक्सरे देखेंगे ट्यूबरक्लोसिस के, तो 80% ट्यूबरक्लोसिस अपर चेस्ट में होते हैं, क्योंकि वहाँ पर जो बैक्टीरिया चले जाते हैं वो आराम से बैठ जाते हैं। ऑक्सीजन बहुत कम पहुँचता है वहाँ पे, क्योंकि हमारा हाथ हमेशा बंद रहता है। इसलिए जब आप ऐसे हाथ खोलते हैं तो अपर चेस्ट भी खुलता है। तो जब यहाँ से यहाँ तक जाता है तो आप अपर चेस्ट के लिए काम कर रहे हैं। इसमें आपका सेकंड स्टेप में लोअर चेस्ट भी बढ़ेगा और अपर चेस्ट भी। जब नीचे का चेस्ट खुल जाता है उसके बाद अपर चेस्ट बढ़ता है। एक बार आपको ये मेथड समझ में आ गया तो आपको दीवार के पास खड़े होने की ज़रूरत नहीं है। अब आप बार बार हाथ उठाने की ज़रूरत नहीं है। आपने खोला है तो आपको पता है आपका अपर भी खुल रहा है, नीचे का भी खुल रहा है। जैसे आप छोटे से बच्चे थे तो आप लड़खड़ा के चलते थे, लेकिन आपके पैरों का दोनों का बैलेंस बन गया तो आप बिना सोचे समझे दौड़ते हैं, सीढ़ी पे चढ़ते हैं, साइकिल चलाते हैं, कार चलाते हैं। ऐसे ही शुरू में आप लोअर चेस्ट को खोलने के लिए लेट कर कर रहे हैं, बाद में अपर चेस्ट को खोलने के लिए खड़े होकर कर रहे हैं, और फिर आप बैठ के, लेट के, चल के, कैसे भी आप 3 स्टेप रिदमिक ब्रीथिंग कर रहे हैं। सेकेंड स्टेप तब तक न शुरू कर दीजिए जब तक कि आपने फर्स्ट स्टेप को 6 महीने तक प्रैक्टिस ना कर लिया हो। जो पहला स्टेप था बुक के साथ वो आपके लोअर चेस्ट के लिए था, ताकि आप उसको फील कर सकें। और जो सेकेंड स्टेप है वो ये हायर अप लंग्स के लिए दिया है। ये जब दोनों साथ में करते हैं, आप लोअर लिप्स रिब्स नीचे के और अपर रिब्स दोनों एक साथ खोलते हैं। हमेशा बार बार बोला है, अपनी सांस को कहीं पर भी ज़बरदस्ती रोकना नहीं है। हम लोग बोलते हैं देखते हैं कितनी देर सांस रोक सकते हैं पानी में, कहीं रोकने की ज़रूरत नहीं है। अभी तो हम 1 घंटे करके आ जाते हैं योगा, ऐसे नहीं करना है। इसको ऐसा होना चाहिए कि ये हमारी 24 घंटे की सांस हो जाए। ये हमारी कवच कुंडल है, जिस समय भी आप सांस लेते हैं ना, तो हम लोग होता है गहरी सांस लेते हैं तो ऐसे करते हैं, रिब्स को खोल रहे हैं ना, आपको पहले स्टमक को खोलना पड़ेगा। पता है बाहर पर अगर आप गहरी सांस लेते हो तो थक जाते हो, अंदर में अभी सर कराते हैं कौन सा वो आ, कपाल भाती, मैं तो थक जाता हूँ उसमें।
ये वाले में।
नहीं वो तो नाड़ी शोध है।
हाँ यार उसमें एक दर्द करने लगता है।
थक जाते हैं। इसमें मना करते हैं, कहीं पर भी आपको रोकना नहीं है, स्ट्रेन नहीं डालना। ये समझिए, ये खाली करेक्ट ब्रीदिंग है, डीप ब्रीदिंग नहीं है। उसके बाद सेकेंड स्टेप जब हो जाएगा तब दोनों स्टेप को कंबाइन करके मास्टर करिए। छोटा बच्चा जो एक साल का होता है वो थ्री स्टेप पैदाइशी करता है। उसको देखिए, उसका पेट ऊपर नीचे होता है, उसका लंग बहुत, उसका चेस्ट बहुत कम ऊपर नीचे होता है, चाहे लड़की हो चाहे लड़का। एक साल के बच्चे को देखिए, हर बच्चा पैदाइशी नेचुरली थ्री स्टेप करता है। फिर धीमे धीमे माँ बाप नहीं, आसपास का माहौल वो भी तो खुद देखता है। जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता है वो अपने करेक्ट वे को इनकरेक्ट वे बना देता है दुनिया के हिसाब से। पता है छोटे बच्चों को मॉलिक्यूलर बॉडीज़ दिखती हैं, लेकिन उनको फिर ये नहीं मालूम पड़ता कि मॉलिक्यूलर बॉडी, उनको लगता है ये भी बाकियों की तरह ही है, और उसको ये भी लगता है कि सबको दिख रहा है, मुझे नहीं दिख रहा है। बच्चा छोटा होता है और बहुत ज़्यादा तरीके से ग्रो हो रहा होता है, बहुत फास्ट, इसलिए बच्चे का रिदम जो है वो बहुत फास्ट होता है। हमारा आपका रिदम धीमे धीमे स्लो हो जाएगा, लेकिन बच्चे को सांस और खाना और एक्टिविटीज़ भी बहुत चाहिए, तभी उसके मसल्स डेवलप होते हैं, हड्डी डेवलप होती है, ब्रेन के टिश्यूज डेवलप होते हैं छोटे बच्चे के। इक्कीस साल का जो आदमी होता है उसकी बॉडी का ग्रोथ हो चुका रहता है, इसलिए उसको ढेर सारी सांसें नहीं चाहिए होती, लिमिटेड नंबर ऑफ सांस में काम चल जाएगा। इसलिए एक छोटे बच्चे का रिदम और एक आदमी का रिदम अलग अलग होगा। इसलिए एक आदमी में और बच्चे में डिफरेंस होगा, लेकिन थर्ड स्टेप में रिदम में उसका वॉल्यूम गहरा होगा, आदमी का भी गहरा होगा थ्री स्टेप करते समय। बच्चे का जो पेट का एरिया हिलेगा वो भी आदमी का भी हिलेगा, लेकिन ये थर्ड चीज़ अलग होगा, रिदम। अगर आपने एक साल तक थ्री स्टेप रिदमिक ब्रीथिंग कर लिया, पूरी बॉडी आपकी नई हो जाएगी। इसको बदलना ही होगा, क्योंकि अब हम लोगों ने एक नया रिदम अपने पूरे सिस्टम में डाल दिया है। जैसे छोटे बच्चों को अगर आप स्कूल में डाल दीजिए तो उसका रिदम बदल जाता है, भैं भैं करता है, रोता है, लेकिन धीमे धीमे उसके अंदर में दस पंद्रह साल में इंग्लिश आ जाती है, मैथमेटिक्स आ जाता है। आप देखिए, एक बंदा जो कभी स्कूल नहीं गया, जो मजदूर का काम कर रहा है, वो किताब देखिएगा डरेगा, उसको लगेगा ये क्या है। लेकिन जो बच्चा गया है पंद्रह साल तक, ऐसे ही एक आदमी जो थ्री स्टेप रिदमिक ब्रीथिंग कर रहा है रेगुलरली और जो नहीं कर रहा है, उन दोनों में ज़मीन आसमान का अंतर हो जाएगा। ये नया रिदम उसकी पूरी सिस्टम में, उसके एवरी आउंस ऑफ ब्लड में, एवरी सेल में घुसा है। जब आप सांस लेते हैं तो दवाई की तरह पूरी बॉडी में जाता है। जो पुराने सेल्स हैं वो हट जाते हैं, फिर नए रिदम के सेल्स आते हैं। इसी के साथ साथ आप अपने खाने की हैबिट्स को भी ठीक कर रहे हैं। ये सब चीज़ें बहुत धीरे धीरे होगा, लेकिन ऐसा होगा जैसे कि गहरी अंधेरी रात के बाद सुबह का उगता हुआ सूरज, the dawn after the dark hours, भोर। एक बार मैं सुबह सुबह उठा, थ्री स्टेप रिदमिक ब्रीथिंग करने लगा। बहुत परेशान था, किसी की डेथ हो गई थी घर में, दुखी था मैं। तब तक मैंने सपने में देखा कि एक हॉस्पिटल है, वहाँ ढेर सारे बच्चे हैं और सब बीमार और सब एक एक करके मर रहे हैं, उनके माँ बाप सब रो रहे हैं। और मैं देख रहा हूँ बगल में, मेरे बगल में भगवान एक लाइट के रूप में चल रहे हैं। मैंने कहा क्या फ़ायदा तुम बगल में भगवान बैठे हो, ये सब बच्चे मर रहे हैं। तो वो लाइट ने मुझसे बोला नहीं, लेकिन फिर भी उसके थॉट्स मेरे पास पहुँचे। थॉट्स थे कोई मरता वरता नहीं है। तो मैंने उसको बोला अच्छा देखो तुम्हारे सामने बच्चे मरे हैं, सब पेरेंट्स रो रहे हैं और तुम बोलते हो मरता वरता कोई नहीं। फिर उस लाइट में से हवा निकली बच्चों के पास और बच्चे खी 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 करके खेलने लगे। फिर नींद खुल गई, मुझे बड़ा फ्रेश सा महसूस हुआ। डॉन, अर्ली मॉर्निंग, एकदम फ्रेश था उस समय। आपकी पूरी की पूरी बॉडी रेनोवेट हो जाती है, पुराना ढांचा हट जाता है, आप मारुति एल्टो में से हटाकर फेरारी बन जाते हैं। अब सवाल ये है कि अगर हम थ्री स्टेप ब्रीदिंग कर रहे हैं सही तरीके से तो कैसे पता चलेगा कि सही कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। सबसे पहले तो आपके नेवल के नीचे, नाभि के नीचे का मूवमेंट कम हो जाएगा। शुरुआत में जब आप थ्री स्टेप काफ़ी महीनों तक कर लेंगे तो आपका हर फिफ्टींथ या तो ट्वेल्थ ब्रेथ लंबा आउटगोइंग ब्रेथ होगा, वो लंबा होगा। करेंगे नहीं, वो होगा। तो और धीमे धीमे हर नौवां ब्रेथ लंबा आउटगोइंग होगा। समझ में आ रहा है? नॉर्मल सांस, गहरी सांस होगी, लेकिन एवरी शुरू में ट्वेल्थ या तो फिफ्टीन ब्रेथ, बाद में हर नाइन्थ ब्रेथ आपकी लंबी जाएगी बाहर निकलने वाली। इसको अगर आप देखना चाहते हैं, एकदम मैच करना चाहते हैं, तो आप चले जाइए समंदर के किनारे। हम लोग गए थे गोवा, और जहाँ पर शाम को हम लोग बैठे थे, खेल रहे थे, सुबह अगर वहाँ जाइए हाई टाइड में, वो पूरा पानी में भरा होगा, आप डूब जाएंगे वहाँ बैठेंगे तो। हाई टाइड में पानी का लेवल है कम से कम पाँच से दस फुट ऊंचा उठ जाता है, और लो टाइड में वो पानी समुद्र में चला जाता है वापस। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो समंदर की हर नौवीं या बारहवीं वेव लंबी होती है। आप अगर उसके पास खड़े होंगे तो आपके पैर के पास आएगी, आप पीछे चले जाओ, बार बार आएगी, तो एक पॉइंट के बाद वो आपके पैर को नहीं छुएगी अगर आप पीछे जाएंगे। लेकिन जो नौवीं होगी वो लंबी होगी, वो आपके पैर तक पहुंच पाएगी। तो समंदर भी क्या करता है, थ्री स्टेप रिदमिक ब्रीदिंग करता है। और अगर आप समुद्र में देखें एकदम बीच में, तो उसमें फर्स्ट और सेकंड स्टेप कंबाइंड होगा। समंदर भी अपना अपर चेस्ट और लोअर चेस्ट चला रहा है साथ में। अगर आप बहुत दूर देखेंगे समंदर को, वहाँ पर बहुत कम ऊंचे उठना नीचे जाना होता है। वहाँ पर जो वेव होती है वो एकदम वाइट फोम की तरह जरा सा निकली फिर ख़त्म हो गई। तो ये ऐसा ही है जैसे कि हमारे अपर चेस्ट, यहाँ कोई हवा ही नहीं आती। समंदर का जो किनारा है वो हमारे लोअर लंग और एब्डोमेन की तरह है, और समंदर का जो अपर एरिया है, मतलब बीच का एरिया, वो हमारे लंग्स की तरह है, जहाँ पर कम हवा जाती है। ये सब करने के लिए क्या करना होगा? Observe, practice, repeat, checkup. Observe, practice, repeat, checkup.
थ्री स्टेप के साथ आप कुछ और भी कर सकते हैं, लेकिन उसके पहले be enthusiastic but be modest, मतलब खुश होकर के जाइए थ्री स्टेप करने के लिए, लेकिन बहुत एक्साइटेड मत होइए, बहुत प्यार से जाइए, रिस्पेक्टफुली। कृष्ण क्या कहते हैं? अर्जुन, कर्म के फल पर तुम्हारा अधिकार नहीं है, कर्म करो। इसलिए be very patient for the result. Result के लिए धीरज रखिए। जिस समय आप थ्री स्टेप ब्रीदिंग कर रहे हैं, आप चाहें तो अपने अंदर में थॉट्स के करेक्टिव मेथड्स डाल दीजिए, इंजेक्शंस डाल दीजिए थॉट्स के। आप खुद को बोल सकते हैं थ्री स्टेप करते समय, जो भी आदमी फ्री हो जाता है अपनी इंद्रियों के वश से, वो बियॉन्ड चला जाता है सभी मटीरियल रिलेशनशिप से, इस बॉडी से बियॉन्ड चला जाता है, इन पंच महाभूतों के शिकंजे से, जेल से बाहर चला जाता है। ये आप किसी भी समय बस में बैठे हैं, ट्रेन में बैठे हैं, ऑफिस में बैठे हैं, खाली बैठे हैं, आप आधे घंटे का टाइम निकालिए और मेंटली रिपीट कर सकते हैं आप, one so freed of bondage of senses transcends all material relationship, और थ्री स्टेप के साथ कर रहे हैं। इसको मैं पेन के लिए रिपीट करता था। अगर ये सब चीज़ें आपको विश्वास नहीं हो रही हैं तो क्या करें? सेकेंड करेक्टिव मेथड है, if thou object how should I grasp all this, pray do not grasp it. आपका मन कहता है अरे ये चीज़ें हमारे लिए नहीं है, ये सब तो बड़े बड़े लोगों के लिए है, RAMANA MAHARISHI जैसे लोगों के लिए। अगर आपका दिमाग इसको ऑब्जेक्ट कर रहा है और आपको लग रहा है मैं कैसे ये सब चीज़ समझूं, ग्रास्प कैसे करूं, तो ग्रास्प मत करिए, जस्ट प्रे करिए बस। ये खाली लेक्चर सुनने से नहीं होता है, आपको प्रैक्टिकली करना होता है। अपने आप को याद दिलाइए, अगर आप कुछ नहीं करेंगे तो आप ही पेड़ पौधों की तरह वेजिटेट करते रहेंगे, धीमे धीमे खत्म हो जाएंगे। The self unfolds its full essence, him alone who applies his self to the self. जो हमारा डिवाइन फ्रैगमेंट है वो अपने आप को हमारे सामने अनफोल्ड करता है, खोल के दिखाता है, लेकिन किसको? सबको नहीं। ये उसको जो खुद को, अपने एफर्ट को, अपने mind को अप्लाई करता है सेल्फ के लिए, सेल्फ को समझने के लिए, गॉड को समझने के लिए जो अप्लाई करेगा उसी को गॉड दिखेंगे। Having obtained this priceless birth, he who does not understand the good of the self destroyed himself. जो ये इंसानी जन्म पा करके सेल्फ को नहीं जान पाता, डिवाइन फ्रैगमेंट को नहीं जान पाता, उसने अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर दी। जो आदमी अपने ही मन से अपने ही मन को नहीं काटता, वो कभी भी किसी और के द्वारा आज़ाद नहीं हो सकता। He who sets himself not at liberty, जो आदमी खुद को आज़ाद नहीं करता है, बाय कटिंग टाइट बॉन्ड्स, अपने ही mind के टाइट बॉन्ड्स को, किस चीज़ से? विथ हिज ओन mind, अपने ही mind से अपने ही mind को। रामकृष्ण परमहंस काली माँ को देखते थे, खुश हो जाते थे। बाद में आए तोतापुरी, वो और एडवांस योगी थे। बोलते हैं तुम अपने आप को माँ के साथ अलग क्यों महसूस करते हो, एक साथ हो जाओ। बोलते मैं उनको देखता हूँ तो बड़ा खुश हो जाता हूँ, फिर मैं खेलता हूँ उनके साथ। बोलते अगली बार उनको जाओ, उनको मार दो माँ को, तो तुम माँ ही बचेंगी, तुम रहोगी नहीं। बोलते लेकिन मैं लाऊं कहाँ से, तलवार कहाँ से लाऊं, कहाँ से काटूं उनको?
माफ़ी मांगो।
बोलते माँ से मांग लो। यही किया और फिर वो मर्ज हो गए। कोई भी इमेजिनेशन कितनी भी अच्छी हो उसको ख़त्म होना चाहिए फ्री होने के लिए।
मृत्यु संसार का नियम है, इसलिए कभी रोइएगा नहीं कोई मर जाए तो। यही लाइफ है, एक तरह की स्लीप है। और लास्ट में सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया, सब शांत हो जाएं, कोई भी आदमी दुखी ना हो। अगर आपने अपनी नींद को कम कर लिया है, आपने खाने की हैबिट को ठीक कर लिया है, थ्री स्टेप रिदमिक ब्रीदिंग को ठीक कर लिया है, आप बहुत आगे पहुंच चुके हैं। हालांकि अभी बहुत कुछ बचा है, लेकिन फिर भी आप बहुत आगे बढ़ चुके हैं नॉर्मल आदमी से। आज का एक छोटा सा सूत्र जो आप थ्री स्टेप करते समय रिपीट कर सकते हैं, या सीरियसली इसके बारे में सोचिए। How do all the kingdom breathe in nature? Nature में सब कुछ, हर कोई कैसे सांस लेता है? What are the different rhythm of breath in the different kingdoms? जानवरों में, पेड़ पौधों में, समंदर में, हर जगह पर किंगडम है और हर किंगडम सांस लेती हो तो कैसे करती होगी, उनका रिदम कैसा होता है। हम लोग को लगता है खाली हम ही सांस लेते हैं, लेकिन धरती सांस लेती है, सूरज सांस लेता है, कॉस्मस पूरा ब्रह्मांड सांस लेता है। अगर हम भी उनकी तरह सांस ले सकें तो our consciousness can become one with their consciousness. इसलिए थ्री स्टेप रिदमिक ब्रीदिंग को एक तरह से थ्री स्टेप में आप अपनी बॉडी में से बाहर निकलने का, एक दो तीन। कौन थे जिन्होंने तीन स्टेप में पूरी दुनिया नाप ली थी? वामन अवतार। आप भी थ्री स्टेप में कर ले दुनिया।
दो कदम है, तीसरा उनके सर पे रखा था।
हाँ, बट तीन स्टेप तो लिया ना उन्होंने। हम्म, तो ये था थ्री स्टेप रिदमिक ब्रीदिंग।